हेलो व्यूअर्स, Rishiv's Treat में आपका स्वागत है। आज की हमारी रेसिपी है Methi Ki Mathri. ये बहुत ही फ्लेवरफुल स्नैक है जिसे आप चाय के साथ ले सकते हैं शाम में, और इस बारिश के मौसम में ये गर्मा गर्म चाय के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी और इसके इंग्रेडिएंट।
यहाँ पर लिया है डेढ़ कप गेहूं का आटा, आधा कप मैदा और एक चौथाई कप सूजी। मैंने यहाँ पर मोटा सूजी यूज़ किया है, आप चाहें तो पतला वाला भी यूज़ कर सकते हैं। फिर मैंने डाला है आधा बड़ा चम्मच ज़ीरा, आधा बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल, आधा बड़ा चम्मच काले वाले तिल, आधा बड़ा चम्मच अजवाइन, एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची का पाउडर और नमक स्वादानुसार। साथ ही मैंने इसमें डाला है आधा कप मेथी। मेथी को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था और उसे फिर बारीक काट लिया है। अब इसका हमें एक अच्छा सा डो तैयार करना है। इसमें मैंने मोइन के लिए तेल ऐड किया है, आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले तीन बड़े चम्मच तेल डाला है। अब इन सभी चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर लें। अगर ये इस तरह से जुड़ जाता है आटा, इसका मतलब आपका तेल का कंसिस्टेंसी सही है। और अगर टूट रहा है तो थोड़ा सा तेल और ऐड कर लीजिए। मुझे इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी और बेटर चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पर दो चम्मच तेल और ऐड कर लिया था। और अब मैं इसे वापस से गूंद रही हूँ। इस आटे को आपको पानी से ही गूंदना है और थोड़ा-थोड़ा पानी करके ही गूंदना है। ये देखिए, अब इस तरह से ये होना चाहिए आटे का बाइंडिंग। अब आप इसे थोड़े-थोड़े पानी से गूंद लीजिए। आटा आपको ना तो ज़्यादा हार्ड बनाना है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट, आपको इसे सेमी सॉफ्ट रखना है इस तरह से। अब इस आटे को आप दो हिस्सों में इक्वली डिवाइड कर लें और एक हिस्से को आप अच्छे से हाथों से फोल्ड कर लें, इसे अच्छे से स्मूदन अप कर लें।
स्मूदन अप करने से आटा हमारा और सॉफ्ट हो जाएगा, जो मठरी के लिए काफ़ी सही ठहरेगा। अब इसमें से मैं और इक्वल पार्ट्स कर रही हूँ, तो आप आटे को इक्वली डिवाइड कर लें। मैंने छह पार्ट्स में इसे डिवाइड कर लिया है। अब इसमें से एक पार्ट को लेके उसे आटा बनाना रहेगा, जिससे हम रोटी पकाएंगे, रोटी बनाएंगे। तो इसे आप सबसे पहले बेल लें रोटी के आकार में। मैं मेरी मठरी को राउंड शेप देने वाली हूँ। आप चाहें तो कोई और शेप भी दे सकते हैं, लेकिन यूजुअली मठरी गोल आकार की रहती है, इसलिए मैंने भी वही आकार देने की कोशिश की है। अगर आपका साइड से आटा कहीं से फट रहा है तो आप उसे उंगली से पिंच कर सकते हैं इस तरह से, तो वो फटेगा नहीं। आपको ये ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है और ज़्यादा मोटा भी नहीं। अब इसे एक फोक से आप आटे को प्रिक कर लें, यानी उसमें इस तरह से होल्स बना लें। ये इसीलिए किया जाता है क्योंकि हमारी मठरी फूलनी नहीं चाहिए। पूरी फूलती है इसलिए पूरी में हम होल्स नहीं करते हैं। ये मठरी है इसलिए इसमें हम होल्स कर रहे हैं ताकि वो फूले ना तेल में जाकर। अब एक इस तरह का मैंने एक ढक्कन ले लिया है। आपके पास कोई और ऐसा शेपर हो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे छोटे-छोटे राउंड्स में कट कर लें। बचे हुए आटे को आप वापस दूसरी मठरियां बनाने के लिए इस्तेमाल करें और इसे इस तरह से अलग कर लें। पैरेलली मैंने तेल को गरम करने रख दिया है। तेल को मैंने मीडियम आंच पे रखा हुआ है और मैंने डीप फ्राई करूंगी तो मैंने उस हिसाब से तेल लिया है। ये देखिए, इस तरह से आपको सारी मठरियों को अलग करना है और अलग करते वक्त ध्यान रखिए कि ये फटे ना कहीं से। ये देखिए, इस तरह से इजीली आपकी मठरियां अलग हो जाएंगी। तो ये तैयार है अब तलने के लिए। मेरा तेल गरम हो चुका है तो मैं इन्हें गरम तेल में ड्रॉप कर रही हूँ। एक साथ आप सात से आठ मठरी तल सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपका वेसल का साइज कितना है। मैंने यहाँ पर कुल छः से सात मठरियाँ डाल दी हैं एक साथ।
इन्हें आपको मीडियम टू हाई हीट पे ही तलना है। आपको आंच का एडजस्टमेंट करते रहना रहेगा, क्योंकि तेल अगर कभी ज़्यादा गर्म हो गया है तो हमारी मठरियाँ ज़्यादा डार्क ना हो जाएं। इन्हें हमें गोल्डन ब्राउन रखना है, तो आप इन्हें बार-बार पलट के पकाते रहें। गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें अच्छे से तल लें। मठरियों का स्वाद चाय के साथ बहुत ही अच्छा आता है।
सो आई होप आपको ये हमारी रेसिपी बहुत पसंद आई होगी और आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। आप अपना फीडबैक हमारे कमेंट सेक्शन के थ्रू शेयर कर सकते हैं। प्लीज़ हमारे वीडियो को शेयर कीजिएगा और हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। आप हमारा फेसबुक पर पेज लाइक कर सकते हैं। Thank you.